इस न्यूज इस ब्रॉट टू बाई रिशी मार्बल एंड टाइल हाउस। जब लोगों ने सडक पर खून बिखरा देखा तो उन्हों ने तुरंत इसकी सूचना पंचायत प्रधान नरेंद्र भट को दी। प्रधान ने इसकी जानकारी पालमपुर पुलिस को दे दी। मौके पर पालमपुर के डी एसपी गुर्बचन सिंग्वर टीम ने पहुँच कर खून के नमूने इकठे कर जांच के लिए लिए। थोड़ी देर बाद कांगडा एसपी भी मौके पर पहुँच गए। एसपी कांगडा ने बताया कि हत्या या आत्महत्या के बारे में पोस्ट माचम के बाद ही पता चलेगा। जानकारी के अनुसार मृतक पांच बहनों का एकलौता भाई था। तीन लड़के रहते थे, दो लड़के अपने गांगे थे लड़के की बोड़ी स्वरे देखी है। अभी हम इसमें कुछ एक्जामनेशन कर रहे हैं, मौके पे एफसर टीम भी आई है, साक्षे गठा कर रहे हैं और इसका पोस्ट बाटम कराएंगे, उसके बाद ही कुछ क दिवेह माचल टीवी के लिए नगरी से कुल्दीव सोनी की रिपोर्ट गीजर्स, होलसेल रेट पर मिलते हैं, संपर्क करें रिशी मार्बल एंड टाइल हाउस, हमारा नंबर है 8283023162 या 76963906 या 8219081266